नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने पीएम प्रधानमंत्री विश्वकर्मा नाम से एक नई केंद्रीय क्षेत्र की योजना को मंजूरी दी। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि सरकार लखपति दीदी योजना के तहत दो करोड़ महिलाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने की योजना बना रही है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के विस्तार के लिए चौदह हजार नौ सौ तीन करोड़ रुपए की मंजूरी दी। पारे पर मिनीमाता अभिसमय के छह वर्ष पूरे हुए। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि भारत में 13.5 करोड़ लोग गरीबी के दुष्चक्र से बाहर आए और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अधिकृत आर्थिक परिचालकों यानी एईओ की पारस्परिक मान्यता व्यवस्था को मंजूरी दी। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने पीएम प्रधानमंत्री विश्वकर्मा नाम से एक नई केंद्रीय क्षेत्र की योजना को मंजूरी दी। पीएम विश्वकर्मा योजना का उद्देश्य अपनी हस्तकला और उपकरणों का उपयोग करने वाले कारीगरों और शिल्पकारों के परिवार आधारित पारंपरिक कौशल को मजबूती प्रदान करना और पोषित करना है। इस योजना की अवधि पाँच वर्ष है। ये वित्त वर्ष 2023-24 से 27-28 तक के लिए लागू रहेगी। इस योजना का कुल व्यय तेरह हजार करोड़ रुपए है। पहले वर्ष में पाँच लाख परिवारों को योजना में शामिल किया जाएगा। पाँच वर्षों की समग्र अवधि में कुल तीस लाख शिल्पकार परिवारों को इस योजना का लाभ प्रदान किया जाएगा। योजना के तहत पाँच प्रतिशत की रियायती ब्याज दर के साथ पहली किस्त के रूप में एक लाख रुपए और दूसरी किस्त के रूप में दो लाख रुपए की ऋण सहायता दी जाएगी। योजना के अंतर्गत दो तरह के कौशल कार्यक्रमों का संचालन किया जाएगा। एक होगा बुनियादी यानी बेसिक और दूसरा होगा एडवांस्ड। प्रशिक्षण के दौरान प्रतिभागियों को प्रतिदिन पाँच सौ रुपये मानदेय के रूप में दिए जाएँगे। लाभार्थियों को आधुनिक उपकरण खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए तक की राशि दी जाएगी। योजना के आरंभ में बढ़ई, लोहार, तालासाज सहित अठारह पारंपरिक कारीगरों को शामिल किया जाएगा। पीएम विश्वकर्मा प्रमाण पत्र और आईडी कार्ड के माध्यम से देश भर के कारीगरों तथा शिल्पकारों को पहचान दिलाई जाएगी। इस योजना का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसकी मदद से कारीगरों और शिल्पकारों के उत्पादों और सेवाओं की गुणवत्ता तथा पहुँच में सुधार होगा। ये विश्वकर्माओं यानी कि कारीगरों या शिल्पकारों को घरेलू और वैश्विक मूल्य श्रृंखलाओं के साथ एकीकृत करने में सहायता प्रदान करेगी। ये योजना कौशल में सुधार करेगी, टूल किट खरीदने और डिजिटल लेन देन पर आर्थिक प्रोत्साहन प्रदान करेगी तथा उत्पादों के विपणन में समर्थन देगी।
और आइए अब बात करते हैं अगली खबर की। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि सरकार लखपति दीदी योजना के तहत दो करोड़ महिलाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने की योजना बना रही है। लखपति दीदी योजना का उद्देश्य महिलाओं को सूक्ष्म उद्यम शुरू करने के लिए प्रोत्साहित करना है। उन्हें स्वयं सहायता समूहों के ज़रिए सालाना कम से कम एक लाख रुपए अर्जित करने में मदद करेगी। कुछ राज्यों में ये योजना पहले से चल रही है। महिलाओं को प्लम्बिंग, एलईडी बल्ब बनाने तथा ड्रोन के संचालन और उसकी मरम्मत करने जैसे कौशल प्रदान किए जाएँगे। स्वयं सहायता समूह आमतौर पर 10 से 20 सदस्यों वाला एक अनौपचारिक समूह होता है। इसमें समान समस्याओं का सामना करने वाले लोग अपने व्यक्तिगत, सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए कार्य करने के लिए स्वेच्छा से एकजुट होते हैं। समूह के सभी सदस्य अपनी बचत को साझा करके एक साझी निधि बनाते हैं। इस निधि का प्रबंधन करके वे अपनी ऋण या पूंजी जरूरतों को पूरा करते हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी कि स्वयं सहायता समूह का महत्व इसलिए भी है क्योंकि सूक्ष्म वित्त उद्यमिता के लिए ये सदस्यों को कम धनराशि के ऋण प्रदान करते हैं। सूक्ष्म वित्त उद्यमिता गरीबी उन्मूलन का एक महत्वपूर्ण साधन है। ये महिलाओं को आर्थिक और बौद्धिक रूप से स्वतंत्र बनाकर उन्हें सशक्त बनाने में मदद करता है। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के मुताबिक भारत में लगभग 12 मिलियन सेल्फ हेल्प ग्रुप कार्यरत हैं। इनमें से अट्ठासी प्रतिशत सेल्फ हेल्प ग्रुप के सभी सदस्य महिलाएँ हैं। ये बच्चों और परिवार के स्वास्थ्य, पोषण स्थिति तथा शैक्षिक स्थिति में सुधार करने में मदद करता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप से संबंधित और भी कई समस्याएँ हैं, जैसे कि मुख्य रूप से पारिवारिक उपभोग संबंधी उद्देश्यों के लिए ऋण लेने की प्रवृत्ति देखी जाती है। ग्रामीण क्षेत्रों में निजी सूक्ष्म वित्त संस्थानों के प्रवेश के कारण भ्रम की स्थिति पैदा होती है। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को बढ़ावा देने के लिए और भी कई पहलें शुरू की गई हैं, जैसे कि वर्ष उन्नीस में नाबार्ड ने self help group bank linkage परियोजना शुरू की थी। ये दुनिया की सबसे बड़ी सूक्ष्म वित्त परियोजना है। इसके अलावा ग्रामीण गरीब महिलाओं को सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में संगठित करने के लिए दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन शुरू किया गया है। बैंक ऋण प्राप्त करने वाले सभी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को ब्याज छूट प्रदान करने के लिए स्वरोजगार कार्यक्रम चलाया जा रहा है। केरल में कुदुम्बश्री नाम से महिलाओं के लिए नेबरहुड ग्रुप सामुदायिक संगठन संचालित किया जा रहा है। और आइए बढ़ते हैं डिजिटल इंडिया की खबर की तरफ़। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के विस्तार के लिए 14,903 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। कैबिनेट ने पाँच साल यानी कि वित्त वर्ष 2021-22 से 2025-26 तक की अवधि के लिए डिजिटल इंडिया योजना के विस्तार को अनुमति दी है। इस कार्यक्रम के तहत छह लाख पच्चीस हज़ार आईटी पेशेवर अपस्किलिंग और रीस्किलिंग प्रशिक्षण से गुजरेंगे। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन के तहत नौ और सुपर कंप्यूटर जोड़े जाएँगे। ये पहले से उपयोग किए जा रहे 18 सुपर कंप्यूटर्स के अतिरिक्त होंगे। Unified mobile application for new age governance platform के तहत 540 अतिरिक्त सेवाएँ उपलब्ध कराई जाएँगी। वर्तमान में उमंग प्लेटफॉर्म के तहत 1700 सेवाएँ प्रदान की जाती हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सक्षम बहुभाषा अनुवाद टूल भाषिनी को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल सभी 22 भाषाओं में शुरू किया जाएगा। वर्तमान में भाषिनी 10 भाषाओं में उपलब्ध है। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम भारत सरकार का एक फ्लैगशिप कार्यक्रम है। इसे 2000 में लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य भारत को डिजिटल रूप से सशक्त समाज और ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में बदलना है। इस कार्यक्रम का विजन तीन प्रमुख क्षेत्रों पर केंद्रित है। एक है प्रत्येक नागरिक के लिए डिजिटल अवसंरचना एक मुख्य उपयोगिता के रूप में प्रस्तुत करना, मांग आधारित गवर्नेंस और सेवाएं उपलब्ध करवाना और नागरिकों को डिजिटल रूप से सशक्त बनाना। इस योजना का समग्र समन्वय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय कर रहा है। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की मुख्य उपलब्धि ये है कि अकेले 2023 में अब तक बयासी बिलियन से ज्यादा डिजिटल लेन देन किए गए हैं। वर्तमान में लगभग एक दशमलव नौ चार लाख गांवों को भारत नेट परियोजना के तहत जोड़ा गया है। डिजिटल इंडिया के नौ स्तंभ हैं: broadband highway, public entertainment access कार्यक्रम, सभी के लिए सूचना, अर्ली हार्वेस्ट कार्यक्रम, मोबाइल फोन तक सार्वभौमिक पहुंच, आईटी में रोजगार के लिए युवाओं का कौशल प्रशिक्षण, ई क्रांति सेवाओं की इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी, ई गवर्नेंस प्रौद्योगिकी के माध्यम से प्रशासन सुधार और नेट जीरो आयात के लक्ष्य को हासिल करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण। हाल ही में पारे पर मिनामाता अभिसमय को छह वर्ष पूरे हो चुके हैं। पारे पर मिनामाता अभिसमय को जिनेवा में वर्ष 2013 में अपनाया गया था। ये मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को पारे के प्रतिकूल प्रभावों से बचाने के लिए विश्व की पहली कानूनी रूप से बाध्यकारी संधि है। इस अभिसमय का नाम उस जापानी शहर मिनामाता के नाम पर रखा गया है, जो 1950 के दशक में मिनामाता रोग का केंद्र बन गया था। मिनामाता रोग पारे की गंभीर विषाक्तता के कारण होने वाली एक तंत्रिका संबंधी बीमारी है। ये संधि 2017 में लागू हुई थी। वर्तमान में इसके 144 पक्षकार हैं और 128 हस्ताक्षरकर्ता हैं। भारत ने 2014 में इस अभिसमय पर हस्ताक्षर किए थे और 2018 में इसकी अभिपुष्टि की थी। हालांकि ये अभिपुष्टि 2025 तक पारा आधारित उत्पादों और पारा यौगिकों से संबंधित प्रक्रियाओं के निरंतर उपयोग के लिए लचीलेपन के साथ की गई थी। मिनामाता अभिसमय अपने पक्षकार देशों से कई मांगे करता है, जैसे कि कारीगरी और लघु पैमाने के स्वर्ण खनन में पारे के इस्तेमाल और रिलीज को कम करने तथा जहां तक संभव हो पूर्णतः समाप्त करने का प्रयास करना। इसके अलावा कोयले से संचालित विद्युत संयंत्रों और औद्योगिक बॉयलरों आदि से पारे के वायु में उत्सर्जन को नियंत्रित करना, बैटरी, स्विच, लाइट, सौंदर्य प्रसाधन, कीटनाशक, दंत मिश्रण यानी कि कैविटी को भरने में और ऐसे कई उत्पादों में पारे का उपयोग चरणबद्ध तरीके से समाप्त करना या फिर कम करना शामिल है। पारे की आपूर्ति और व्यापार में मौजूद समस्याओं को दूर करना, पारे का सुरक्षित भंडारण और निपटान सुनिश्चित करना तथा दूषित पारा स्थलों की समस्या का समाधान करने के लिए रणनीतियां तैयार करना। आपको बता दें कि पारा प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला एक तत्व है। ये वायु, जल और मृदा में पाया जाता है। ये तंत्रिका तंत्र, थायराइड, लीवर, फेफड़े, प्रतिरक्षा प्रणाली, आंखों, मसूड़ों और त्वचा पर विषाक्तता प्रभाव डाल सकता है। इसे विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने प्रमुख लोक स्वास्थ्य चिंता वाले शीर्ष दस रसायनों में से एक माना है।
प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा है कि भारत में 13.5 करोड़ लोग गरीबी के दुष्चक्र से बाहर आए हैं। प्रधानमंत्री ने राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक के निष्कर्षों का उल्लेख किया है। इसके मुताबिक 2015-16 से लेकर 2019 से 21 तक की अवधि में भारत में गरीबी का स्तर 25 प्रतिशत से गिरकर 15 प्रतिशत से कम हो गया है। एनएमपीआई नीति आयोग जारी करता है। ये तीन आयामों तथा बारह मापदंडों के आधार पर अभावों का मापन करता है। इसमें तीन आयाम हैं, स्वास्थ्य एवं पोषण, शिक्षा और जीवन स्तर। भारत में गरीबी के अनुमान की अगर हम बात करें तो भारत में गरीबी रेखा का आधिकारिक मापन उपभोग व्यय के आधार पर किया जाता है, जो कि रुपए में किया जाता है। भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण डी टी लकड़वाला, सुरेश तेंदुलकर और सी रंगराजन के नेतृत्व वाली अलग अलग समितियों द्वारा किया जा चुका है। रंगराजन समिति के मुताबिक ग्रामीण भारत में प्रतिदिन बत्तीस रुपए खर्च करने वाला व्यक्ति और शहरी भारत में सैंतालीस रुपए खर्च करने वाला व्यक्ति गरीबी रेखा में माना जाना चाहिए। राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय एनएसएसओ उपभोग व्यय सर्वेक्षण आयोजित करता है। इसे हर पाँच साल में एक बार आयोजित किया जाता है। भारत में गरीबी के पिछले आधिकारिक आंकड़े 2011 में जारी किए गए थे। डेटा में अस्पष्टता के कारण 2017-18 के सीईएस डेटा को रिकॉर्ड से बाहर कर दिया गया था। गरीबी के विश्वसनीय अनुमानों का महत्व इसलिए है क्योंकि ये गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों के डिजाइन, कार्यान्वयन और निगरानी के लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा ये अनुमान समावेशी विकास और गरीबी को कम करने से जुड़ी रणनीतियों की सफलता को मापने के लिए बैरोमीटर के रूप में कार्य करते हैं। अगला टॉपिक है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अधिकृत आर्थिक परिचालकों की पारस्परिक मान्यता व्यवस्था को मंजूरी दी। अधिकृत आर्थिक परिचालकों की एमआरए का उद्देश्य यानी कि पारस्परिक मान्यता व्यवस्था का उद्देश्य सीमा शुल्क अधिकारियों द्वारा वस्तुओं की क्लियरेंस में दोनों देशों के निर्यातकों को पारस्परिक लाभ प्रदान करना है। एईओ कार्यक्रम विश्व सीमा शुल्क संगठन के मानकों के सेफ फ्रेमवर्क के तत्वावधान में एक स्वैच्छिक अनुपालन कार्यक्रम है। सेफ का उद्देश्य वैश्विक व्यापार को सुरक्षित और सुगम बनाना है। भारत का एईओ कार्यक्रम विश्व व्यापार संगठन के व्यापार सुविधा समझौते के अनुच्छेद सात दशमलव सात के तहत लागू प्रतिबद्धताओं के अनुरूप भी है। ये अनुच्छेद आयात, निर्यात या पारगमन औपचारिकताओं से संबद्ध अतिरिक्त व्यापार सुगमता उपायों से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में संलग्न किसी संस्था को सीमा शुल्क संगठन आपूर्ति श्रृंखला सुरक्षा मानकों के अनुरूप अनुमोदित करता है। साथ ही उन्हें एईओ का दर्जा और कुछ अन्य लाभ प्रदान किए जाते हैं। भारतीय सीमा शुल्क ने दक्षिण कोरिया और हांगकांग के सीमा शुल्क प्रशासन के साथ दो एमआरएज पर हस्ताक्षर किए हैं। एमआरए यानी पारस्परिक मान्यता व्यवस्था। साथ ही संयुक्त राज्य अमेरिका और ताइवान के साथ एमआरएज संपन्न होने के अंतिम चरण में है। और आइए अब चर्चा करते हैं डब्ल्यूसीओ के सेफ फ्रेमवर्क के बारे में। सेफ फ्रेमवर्क को 2005 में डब्ल्यूसीओ परिषद ने अपनाया था। इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय आपूर्ति श्रृंखला की सुरक्षा को मजबूत करना, और वैध वस्तुओं की आवाजाही को सुविधाजनक बनाना है। इस फ्रेमवर्क का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसने सीमा पार जाने वाली वस्तुओं के शुरू से अंत तक प्रबंधन के लिए एक नए दृष्टिकोण की शुरुआत की है। ये सीमा शुल्क और व्यापार के बीच घनिष्ठ साझेदारी के महत्व को रेखांकित करता है। आपको बता दें कि विश्व सीमा शुल्क संगठन डब्ल्यूसीओ का मुख्यालय ब्रुसेल्स, बेल्जियम में है। इसे उन्नीस सौ बावन में सीमा शुल्क सहयोग परिषद के रूप में स्थापित किया गया था। ये एक स्वतंत्र अंतर सरकारी निकाय है। भारत समेत एक देश इसके सदस्य हैं। इसका उद्देश्य सीमा शुल्क प्रशासन की प्रभावशीलता और दक्षता को बढ़ाना है। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। पीएम ई बस सेवा योजना। मंत्रिमंडल ने पीएम ई बस सेवा योजना को मंजूरी प्रदान की है। इस योजना के दो घटक हैं। एक है सिटी बस सेवाओं में बढ़ोतरी करना। इसके तहत सार्वजनिक निजी भागीदारी यानी पीपीपी मॉडल पर दस हजार ई बसें शुरू की जाएंगी। और दूसरा है हरित शहरी गतिशीलता पहल। इसके तहत बसों को प्राथमिकता, बुनियादी ढांचे, मल्टी मॉडल इंटरचेंज सुविधाओं आदि जैसी हरित पहलों की परिकल्पना की गई है। इस योजना के तहत वर्ष 2011 की जनगणना के मुताबिक तीन लाख और उससे अधिक की आबादी वाले शहरों को कवर किया जाएगा। उन शहरों को प्राथमिकता दी जाएगी जहां कोई व्यवस्थित बस सेवा नहीं है। इस योजना की अवधि 10 वर्ष की है। ये 10 वर्षों तक बसों के परिचालन का समर्थन करेगी। अगला टॉपिक है पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान। मंत्रिमंडल ने पीएम गति शक्ति के तहत सात मल्टी ट्रैकिंग रेलवे परियोजनाओं को मंजूरी दी है। PM Gati Shakti multi modal connectivity के लिए एक राष्ट्रीय मास्टर प्लान है। इसका उद्देश्य लोगों और वस्तुओं की आवाजाही के लिए एकीकृत और निर्बाध कनेक्टिविटी प्रदान करना है। लॉजिस्टिक्स दक्षता में सुधार करना, महत्वपूर्ण अवसंरचना संबंधी कमियों को दूर करना और संबंधित मंत्रालयों या विभागों में एकीकृत और समग्र योजना निर्माण की सुविधा प्रदान करना है। अगला टॉपिक है आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। सरकार आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के तहत औपचारिक क्षेत्र में रोजगार सृजन के अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल रही है। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना को 2020 में श्रम और रोजगार मंत्रालय ने शुरू किया था। इसे आत्मनिर्भर भारत पैकेज 3.0 के हिस्से के रूप में लॉन्च किया गया था। इस योजना का उद्देश्य नए कर्मचारियों को नियुक्त करने और महामारी के कारण नौकरी से वंचित हो चुके कर्मचारियों को फिर से नियोजित करने के लिए नियोक्ताओं को प्रोत्साहित करना है। इसका लक्ष्य नियोक्ताओं के वित्तीय बोझ को कम करना और उन्हें अधिक कर्मियों को काम पर रखने के लिए प्रोत्साहित करना है। इसे कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के माध्यम से लागू किया जा रहा है। अगला टॉपिक है भारतीय फार्माकोपिया यानी भेषज संहिता आयोग। भारत और सूरीनाम ने चिकित्सा उत्पाद विनियमन के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इसमें भारतीय फार्माकोपिया को मान्यता देना भी शामिल है। आईपी स्वास्थ्य देखभाल के दृष्टिकोण से अनिवार्य रूप से आवश्यक दवाओं की पहचान, शुद्धता और क्षमता के लिए मानक निर्धारित करता है। ये भारतीय फार्माकोपिया आयोग द्वारा प्रकाशित और अपडेट किया जाता है। आईपीसी स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का एक स्वायत्त संस्थान है। आईपीसी देश में दवाओं के मानक निर्धारित करता है। ये आईपी रेफरेंस सब्सटेंस भी प्रदान करता है। आईपीआरएस परीक्षण के तहत किसी आर्टिकल की पहचान के लिए फिंगरप्रिंट के रूप में कार्य करता है। अगला टॉपिक है पोंग बाँध, यानी कि महाराणा प्रताप सागर या पोंग जलाशय। पोंग बाँध एक मानव निर्मित जलाशय है। इसका निर्माण 1975 में हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा ज़िले की शिवालिक पहाड़ियों की आर्द्र भूमि में ब्यास नदी पर किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में इस जलाशय के पूरे भाग को वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया था। ये भारत का सबसे ज़्यादा मृदा के स्तरीकृत भराव वाला बाँध है। पोंग बाँध झील को 2002 में रामसर स्थल घोषित किया गया था। पोंग में एक वल्चर कैफ़े स्थापित किया गया है। इसमें मवेशियों के शवों को फेंक दिया जाता है और गिद्धों को उन्हें खाने के लिए आकर्षित किया जाता है। अगला टॉपिक है केंद्रीकृत लोक शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली पोर्टल सीपी ग्राम्स। सीपी ग्राम्स एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। ये नागरिकों के लिए सेवा वितरण से संबंधित किसी भी विषय पर लोक प्राधिकारियों के समक्ष अपनी शिकायतें दर्ज कराने के लिए 24 घंटे उपलब्ध है। ये भारत सरकार और राज्यों के सभी मंत्रालयों या विभागों से जुड़ा एक एकल पोर्टल है। इसे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने विकसित किया है। इसका स्वामित्व प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग के पास है। ये अंग्रेज़ी के साथ साथ बाईस अनुसूचित भाषाओं में भी उपलब्ध है। लेकिन ऐसे कई मुद्दे हैं जिन्हें सीपी ग्राम स्वीकार नहीं करते हैं, जैसे कि आरटीआई से जुड़े मामले, धार्मिक मामले और विचाराधीन मामले। नवरोज। नवरोज पारसी नववर्ष है। नवरोज का मतलब है नया दिन। जरथुस्त्र पंचांग के प्रथम माह यानी कि फरवर्दिन के पहले दिन को नवरोज के रूप में मनाया जाता है। हालाँकि विश्व स्तर पर नवरोज 21 मार्च यानी वसंत विषुव को मनाया जाता है। इसके विपरीत भारत में नवरोज इसके 200 दिन बाद आता है और अगस्त महीने में मनाया जाता है। इसका कारण यह है कि यहाँ पारसी लोग शहनशाही पंचांग को मानते हैं, जिसमें लीप वर्ष शामिल नहीं होता है। शहनशाही पंचांग की शुरुआत करने वाले फारसी शासक जमशेद की स्मृति में इसे जमशेद नवरोज के नाम से भी जाना जाता है। ये मुख्य रूप से गुजरात और महाराष्ट्र में मनाया जाता है। और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे व्यक्तित्व के बारे में। सुभद्रा कुमारी चौहान, वो एक प्रसिद्ध भारतीय कवयित्री और स्वतंत्रता सेनानी थी। वर्ष 1921 में वो महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन में शामिल हो गई थी। वो नागपुर में गिरफ्तारी देने वाली पहली महिला सत्याग्रही थी। ब्रिटिश शासन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन में शामिल होने के कारण उन्हें 1923 और 1942 में दो बार जेल भेजा गया था। सुभद्रा कुमारी चौहान की प्रसिद्ध कृतियाँ हैं झांसी की रानी, वीरों का कैसा हो बसंत, राखी की चुनौती और विदा। उन्होंने अपनी साहित्यिक भाषा के रूप में हिंदी की खड़ी बोली को चुना था। उनका लेखन भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारतीय महिलाओं द्वारा सामना की गई कठिनाइयों पर केंद्रित था। सुभद्रा कुमारी चौहान करुणा और साहस की प्रतिमूर्ति थी।
और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। टिटिकाका झील। जलवायु परिवर्तन की वजह से टिटिकाका झील का जल स्तर ऐतिहासिक रूप से अपने निम्नतर स्तर पर पहुंच गया है। टिटिकाका झील पश्चिम में पेरू और पूर्व में बोलीविया के बीच स्थित है। ये दक्षिण अमेरिका की इंडीज पर्वत श्रृंखला में अवस्थित है। ये समुद्र तल से 3800 मीटर ऊपर स्थित है। ये दुनिया की सबसे ऊंची नौगम्य झील है। दक्षिण अमेरिका में ताजे जल की सबसे बड़ी झील है टिटिकाका। इसे वर्ष 2005 में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।